Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं आमिर और आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताएंगे। जैसा कि आप जान ही गए होंगे कि मैंने टेलीग्राम पे knowledge hungama नेम से एक चैनल क्रिएट कर लिया है। देखिए, ऐसा मैंने क्यों किया है, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोग बार बार कमेंट करके बोल रहे थे कि आप टेलीग्राम पे एक चैनल क्रिएट कीजिए और उस पर UPTU 2020 entrance exam के प्रिपरेशन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल है, वो सभी प्रोवाइड कीजिए। तो आप लोगों में से जितने भी लोग ज्वाइन करेंगे, आप चाहे तो वहाँ से वो सभी चीज़ें पा सकते हैं, उसका लाभ उठा सकते हैं। वो चीज़ें आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगी, क्योंकि जैसा कि आप जान ही सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं UPTU 2020 entrance exam के प्रिपरेशन से रिलेटेड जो कि शायद आपके पास ना हो, लाइक उनके नोट्स या फिर उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स, उनके सॉल्यूशंस, उनके आंसर कीज़, या फिर उनमें जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, या फिर जो भी उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज़ आते हैं, उनके आर्टिकल होते हैं, इंपॉर्टेंट लिंक होते हैं, ये सभी चीज़ें मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड करूँगा। तो अगर आप भी ये सभी चीज़ें चाहते हैं तो आप सिंपली अगर आप टेलीग्राम यूज करते हैं तो आप उस पर जाइए, सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद दो चैनल आएंगे, एक मेरा है और एक किसी और का है। तो जो मेरा चैनल है उसका नाम कैपिटल लेटर में है और उस पर मेरा फ़ोटो भी है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और उसमें जो भी चीज़ें आगे मैं SHARE करूंगा आप चाहें तो उसका लाभ उठा सकते हैं। उसके थ्रू UPTU 2020 entrance exam के लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। उनके टॉप कॉलेज के बारे में, उनके सिलेबस के बारे में, उनके काउंसलिंग से रिलेटेड जितनी भी जानकारी है या फिर UPTU से रिलेटेड जितनी भी जानकारी होती है, सिर्फ मैं आपको वही बता सकता हूँ। और रही बात कि मैं आपको चलो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये सभी चीज़ें पढ़ाऊँ, इनका लेक्चर वीडियोज़ अपलोड करूँ, ये सब चीज़ें करूँ, तो ये उतना पॉसिबल नहीं होता है। इनके लिए अलग से यूट्यूब चैनल्स होते हैं, आप चाहे तो उन पर जाके अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जहां से आप चाहें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायोलॉजी इन सभी सब्जेक्ट के लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। या फिर अगर आपका MCA course था, MBA course था, या अगर आपका लेटरल एंट्री है, आपका कोई भी कोर्स हो सकता है, bachelors of designing, bachelors of architecture, हर एक कोर्स का जो भी कंटेंट है, हर एक कोर्स के जो भी सिलेबस हैं, उसमें जो भी टॉपिक्स हैं, जो भी सब्जेक्ट हैं, उनसे रिलेटेड कोई ना कोई चैनल, उनसे रिलेटेड कोई ना कोई यूट्यूब वीडियोज़ आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। बस आपको सिर्फ सर्च करने की ज़रूरत होती है। तो आप सिंपली सर्च कीजिए और उसके थ्रू आप चाहें तो UPTU 2020 entrance exam में आपका जो भी कोर्स है उसके लिए अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। और हाँ, आप लोगों में से कई लोग ये भी बार बार पूछते हैं कि अगर हम UPTU 2020 entrance exam देने वाले हैं, उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो क्या उसी प्रिपरेशन में ट्रिपल MUT 2020 entrance exam भी दिया जा सकता है, वो भी क्रैक किया जा सकता है? तो जी हाँ, बिल्कुल किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक एंट्रेंस एग्जाम के लिए अलग से प्रिपरेशन करना होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। क्योंकि जो आपकी चीज़ें होती हैं, जो आपके कंटेंट होते हैं, जो आपके चैप्टर्स होते हैं, आपके जो सिलेबस होते हैं, वो लगभग लगभग जितने भी इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम के एग्जाम होते हैं या फिर जो भी आपके मेडिकल एग्जाम होते हैं, वो लगभग लगभग सेम ही होते हैं, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आते हैं। तो जो भी चीज़ें आप अपने एक एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस में पढ़ रहे हैं, अगर वही सिलेबस, वही चैप्टर्स, वही कंटेंट, वही टॉपिक्स आपके दूसरे एंट्रेंस एग्जाम में भी है, तो जाहिर सी बात है कि आप उसी एक प्रिपरेशन पे आप चाहें तो दूसरे वाले एंट्रेंस एग्जाम को भी दे सकते हैं। तो ऐसा पॉसिबल है, आप ऐसा बिल्कुल भी कर सकते हैं।